वेल्कम फ्रेंड्स आपका एक बार फिट से स्वागत है कुछ निव फर यू में तो दोस्तों आज की इस वीडियों बात करने वाले हैं कि अगर आप कम रैम में अपनी पब जी गेम चलाना जबते हैं जब भी हम पब जी जैसी गेम मोबाइल फोन में चलाते हैं तो यार उस तो आज मैं कुछ आपको टिप्स बताने वाला हूं कि जिससे आप अपने फोन की स्पीड बढ़ा सकते हो और साथ के साथ पबजी कम रैम में बढ़िया तरीके से खेल सकते हो कोई प्रोब्लम ही होगा बस आपको अपने फोन की सैटिंग्स में कुछ चेंजिस करने होंगे और आपका फोन है तो बिल्कुल उसकी स्पीड फोर टाइम्स जैदा बढ़ जाएगी और आप अराम से अपनी अप्स को इंस्टॉल करके कोई भी गेम कहलना चाते हो तो खेल सकते हो स्पेशली पबजी पबजी हाई ग्राफिक्स वाली गेम है तो फोन पे लोड तो है तो आपको सिर्फ करना क्या है अपनी फोन की सेटिंग्स में जाना है आपको अपने फोन की सेटिंग्स में जाना है और फोन की सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जो अबाउट सेक्शन है उसमें जाना है अबाउट सेक्शन पे ओपन करने के बाद आपको वहां पे version, MIUI version या सिर्फ version option मिलेगा उस पर आपको seven times tap करना यानि seven times click करना ठीक है, ग्रहाँ, शाथ भार आपको उस option पर click करना तो उस option पर click करने के बाद अपका न वहाँ पर एक developer option शुरू हो जाएगा और उस option पर जब अगर वो option आपको नहीं दिखता हो home screen पे आने के बाद तो आप फिर settings में जाओ और additional settings में जा के आपको developer options जरूर भी हाई देगा उस पे click करने के बाद आपको एक animation scale का button होगा उस पे आपको मतलब click करना है अगर आपका animation scale 1x है आपका phone slow है तो आपको 0.5x कर देना है और अगर आपका animation scale वहाँ 0.5x है तो आपको zero कर देना है उसके बाद आपके phone की performance देखना हो आप कम RAM में भी game खेल पाओगे PUBG आपकी phone की speed इतनी बढ़िया हो जाएगी और apps आप जब window apps खोलोगे तो आप खुद देखो यार कितनी phone की speed आपकी बढ़ जाएगी तो आप ये ट्राइ करके देखो आपको जरूर फायदा होगा इस चीच से तो PUBG आपको पताए कितनी heavy game होती है अगर PUBG आपको खेल नहीं है कम रहने तो आप इस option को ड्राइग कर सकते हो सब कुछ बता दिया आपको इस वीडियो में आई होप ये वीडियो आपको पसंद आगा अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो ये वीडियो को लाइक शेयर कर देना यार साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना